Hi everyone, welcome to study journey with you. Friends, today we will discuss about HTET previous year Hindi. जो हिंदी का पोर्शन है वो हम डिस्क्राइब करेंगे। फ्रेंड्स, ये सिर्फ आपके लिए 15 क्वेश्चन नहीं है, इन 15 क्वेश्चन के बेस पे हम इसके अंदर और किस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं उनको सोल्व करेंगे। And first of all thanks to all of you as you select me as your guider, as your friend, कि मैं आप, आप लोगों की कुछ हेल्प कर पाऊँ। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, क्वेश्चन सीधा स्टार्ट करते हैं, मुद्दे की बात पे आते हैं। किस विकल्प में विसर्ग संधि का प्रयोग नहीं हुआ है? तो फ्रेंड्स, आप लोगों को क्वेश्चन सोल्व करने से पहले क्वेश्चन के अंदर इस वर्ड को भी देखना होगा कि इसमें हुआ है लिखा है या नहीं हुआ लिखा है। इसको विशेष रूप से आपको ध्यान देना होगा। कई बार हम क्या करते हैं कि सीधा क्वेश्चन को देख लेते हैं किस विकल्प में विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है, और सरू में देखते हैं कि सरू वाला ऑप्शन सही है और उसी पे करेक्ट कर देते हैं। फ्रेंड्स, आपको मैं जो बताती हूँ वो अपने पर्सन पर्सनल एक्सपीरियंस के बेस पे बताती हूँ, तो आप लोग ऐसी गलती मत कीजिएगा। तो देखिए, हमने देखा कि इसमें क्या लिखा हुआ है, प्रयोग नहीं हुआ है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा क्या है, तिरोधान। जब हम तिरोधान को जब हम तोड़ते हैं तो क्या आता है हमारे पास, तिरह प्लस धान, यानी इसके अंदर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। सिरोधार्य, सिरह प्लस धार्य, तो इसमें भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। दीपोत्सव, जब दीपोत्सव को तोड़ा जाता है तो क्या बनता है, दीप प्लस उत्सव। रजोभव, रजय प्लस भव। फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर संधि नहीं आती है तो मैंने तीन पार्ट्स में करके संधि की वीडियो डाली हुई है, आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और जो मैंने कंप्लीट रिवीजन हिंदी बनाई है उसके अंदर मैंने 10 टॉपिक आपको 50 मिनट में कंप्लीट करवाए हैं। अगर आपको उसको डबल स्पीड पे करके देखेंगे तो आप उसको 25-30 मिनट में आराम से कर लेंगे। और मैंने उसके जो नोट्स हैं वो भी टेलीग्राम पे शेयर किए हैं। अगर आपको हिंदी में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो उस वीडियो को देख लीजिए। और अभी एक दो दिन में आपके लिए एक और complete marathon में हिंदी की लेके आने वाली हूँ, जिसके अंदर जो आपके टॉपिक बचे हुए हैं जैसे कि संज्ञा, सर्वनाम, प्रत्यय, अलंकार, तो ये भी उसके अंदर कवर हो जाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, एग्जामिनर का कुछ भरोसा नहीं होता कि वो कहाँ से क्या प्रश्न उठा ले। तो देखिए, ये वाला जो ऑप्शन है दीप प्लस उत्सव, जो मेरी वो वीडियो है संधि की, उसमें मैंने बहुत अच्छे से समझाया है कि दीप प्लस उत्सव यानी स्वर प्लस स्वर आ रहा है, तो ये हमारी स्वर संधि है। बाकी जो ऑप्शन थे वो विसर्ग संधि के थे। अब अब स्वर संधि के भी फाइव टाइप्स होती हैं, तो उनका भी हमें ध्यान होना चाहिए कि कौन सी संधि का प्रयोग हो रहा है। तो इसके अंदर गुण संधि का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यहाँ पर क्या आ रहा है, ए प्लस उ। तो आपको यहाँ से एक क्वेश्चन ये मिल गया, गुण संधि कब होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, और शुरू होने से पहले ही उसको लाइक कर दीजिए, और चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमंत को खीर अच्छी लगती है, वाक्य किस कारक का उदाहरण है? जो मैंने वीडियो करवाई है उसके अंदर कारक भी करवाया हुआ है, जो कंप्लीट रिवीजन है हिंदी का, जो मैराथन है उसका जो लिंक है मैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप उसको ज़रूर देख लेना। तो फ्रेंड्स कारक क्या होते हैं? जो संबंध बताते हैं, कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से जुदाई, इस तरह से होते हैं। तो हेमंत को, कर्ता ने कर्म को, तो किसका यूज हो रहा है यहाँ पर? को का। तो को कौन सा होता है? कर्म कारक होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, कर्म कारक इसके अंदर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक वचन से बहुवचन बने विकल्पों में असंगत चुनिए। तो देखो डाकू डाकुओं सही है। इन जो सेंटेंस दिए होते हैं ना, इनको जो ये शब्द दिए हुए हैं इनको आप लोग वाक्य में प्रयोग करके देखना, आपका जो सेंटेंस है, आपका जो आंसर है आपको मिल जाएगा। तो भाई डाकू डाकुओं, वधु वधुएं, भाई उनके घर में बहुत सी वधुएं हैं। डाकुओं ने डाका डाला, भालुओं ने जानवरों पर हमला कर दिया। लेकिन तरबूजाओं क्या होता है? तरबूजाओं कोई भी वर्ड नहीं होता, तो तरबूजा का तरबूजो हो जाएगा, तरबूजाओ नहीं होगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध विकल्प चुनिए। अब देखो फ्रेंड्स, इसमें शुद्ध अशुद्ध वाला टॉपिक आपका आ गया। दवाइयाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि वैसे लिखते हैं दवाई, अगर एक वचन में लिखते हैं तो दवाई बड़ी की मात्रा आती है, जबकि जो बहुवचन बनाएंगे तो दवाइयाँ होता है। प्राणी विज्ञान भी सही है, वृत्त अनुप्रास भी सही है, वृत्त प्लस अनुप्रास। लेकिन मृत्युपरांत आप लोगों ने लिखा हुआ देखा होगा, मृत्युपरांत कैसे लिखते हैं, जो यह है उसके छोटी ई की मात्रा आती है, सॉरी छोटे ऊ की मात्रा आती है, तो मृत्युपरांत इस तरह से सही लिखा जाता है। तो हमारा इसमें आंसर मृत्युपरांत हो जाएगा। जिस वाक्य में आज्ञार्थ वृत्ति का प्रयोग हुआ है, आज्ञार्थ यानी जिसके अंदर कोई आज्ञा दी जा रही हो, कोई काम किसी से करवाया जा रहा हो, ठीक है, जिसके अंदर हम आज्ञा दे रहे हो, किसी से कोई रिक्वेस्ट कर रहे हो, जिस तरह से हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस होता है ना, उसी तरह से आज्ञार्थ होता है। इंग्लिश में पढ़ते हैं ना इंपेरेटिव, तो देखो यहाँ से आपका इंपेरेटिव भी क्लियर हो जाएगा। तुम अगर कहते तो मैं ऐसा जरूर करती, तो भाई इसमें क्या दे रखा है, कंडीशन दे रखी है कि भाई तुम अगर कहते तो मैं ऐसा जरूर करती, तो ये हमारा आज्ञार्थक नहीं हुआ। सभी को अपरिग्रह की भावना रखनी चाहिए, इसको हम ऑप्शन पे रखते हैं। नेता को चाहिए कि वह समूह के प्रत्येक व्यक्ति का सम्मान करे, तो भाई ये तो क्या दे रखी है, सलाह दे रखी है, ठीक है, ये भी नहीं हुआ। मैं चाहता हूँ कि तुम भले इंसान बनो, तो ये भी हमने अपनी बात बता रखी है, इसके अंदर भी नहीं हुआ। लेकिन जो बी ऑप्शन है, जो हमने ऑप्शन पे रखा था, सभी को अपरिग्रह की भावना रखनी चाहिए, इसके अंदर हमने क्या किया है, एक रिक्वेस्ट की है, एक ऑर्डर दिया है, आपको इसको आज्ञार्थ में रख सकते हो, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आज्ञार्थ। जो आपको सारे चार ऑप्शन होते हैं ना, चार ऑप्शनों को आपको रीड करना है, तब आपको आंसर निकालना है, ये नहीं शुरू में देखा और उसी को टिक कर दिया। नेक्स्ट देखिए, प्रत्यय की दृष्टि से असंगत विकल्प बताइए। विचार प्लस ये विचारणीय। अब प्रत्यय क्या होते हैं, जो किसी शब्द के लास्ट में जुड़ करके उसका अर्थ परिवर्तन कर देते हैं, उसी को प्रत्यय कहते हैं। दृश प्लस तव्य द्रष्टव्य, वर्षणी प्लस ए वर्षणेय, सही है। वाल्मीकि प्लस ई वाल्मीकि, तो वाल्मीकि तो सही है, लेकिन यहाँ पे जो ई की मात्रा आनी थी वो बड़ी ई की मात्रा आनी थी, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, सही ऑप्शन क्या हो गया, डी। नेक्स्ट देखिए, किस विकल्प में द्वंद्व समास का उदाहरण है। फ्रेंड्स, समास आप लोगों ने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो आप लोग जो मेरी कंप्लीट मैराथन की वीडियो देखेंगे उससे कंप्लीट हो जाएगा। समास क्या होता है, द्वंद्व समास पूछा है ना, तो द्वंद्व समास कौन सा होता है, जिसके अंदर जोड़ों में बात की गई होती है, जैसे भक्ष्या भक्ष्य, भक्ष्य अभक्ष्य, कृष्ण अर्जुन, कृष्ण अर्जुन, रुद्र प्रिया, उचित अनुचित, उचित अनुचित। तो इन सब में जोड़े में बात हो रही है, जबकि हम जब रुद्र प्रिया को देखते हैं, रुद्र प्रिया जो रुद्र को प्रिय है, कौन है, पार्वती जी। तो यानी इसमें क्या आया है, किसी और का जिक्र हो रहा होता है, तो किसी और का जिक्र हो रहा होता है तो उसमें कौन सा समास होता है, बहुव्रीहि, जैसे कि पीताम्बर, रुद्र प्रिया, ठीक है, नीलकंठ, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, ये इसमें क्या होता है, बहुव्रीहि समास होता है। तो इसका सही ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्त्रीलिंग पुल्लिंग की दृष्टि से अनुचित विकल्प चुनिए। स्त्रीलिंग पुल्लिंग आ गया। जो मेरी वीडियो है उसमें मैंने स्त्रीलिंग और पुल्लिंग को भी आपको अच्छे से करवाया है और HTET के एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आता है इस टॉपिक से। कुंजड़ा कुंजड़िन, धोबी धोबिन सही है, पापी पापिन सही है, लेकिन देखिए तितर तितरिन ये क्या है, गलत है, और यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो तितर जो होता है ना उसको नर तितर मादा तितर इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, ना कि तितर का तितरिन होता है। जो मैंने उस इस वीडियो के अंदर बताए हुए हैं कि सदा सदैव पुल्लिंग कौन से रहते हैं, सदैव स्त्रीलिंग कौन से होते हैं, उभयलिंग कौन से होते हैं, सब कुछ बता रखा है, ठीक है। तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। किस विकल्प में आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, आ उपसर्ग बताना है आपको। आत्यंतिक सही है, आतिथ्य आतिथ्य नहीं, इसके अंदर नहीं हुआ है। आतिथ्य आतिथ्य अतिथि प्लस यह होता है, प्रत्यय होता है इसके अंदर प्रयोग, ये भी गलत हो गया। आधिपत्य अधि प्लस इसके अंदर अधि उपसर्ग आता है, लेकिन जो आख्यायिका है इसके अंदर आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। विलोम की दृष्टि से बेमेल को छांटिए, विलोम शब्द बताने हैं। आर्य अनार्य सही है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। उर्वर अनुर्वर सही है। ऐच्छिक अनिवार्य सही है, भाई ऐच्छिक जो इच्छा से करे, अनिवार्य जो कंपलसरी हो, तो ये भी सही है। हमें बेमेल बताने हैं ना, हमें विलोम शब्द देखने हैं ना। तो यहाँ पर देखिए खल दुर्जन, तो खल का जो दुर्जन है वो क्या हो गया, उसका पर्यायवाची हो गया। अगर खल का सज्जन होता यहाँ पर तब तो क्या होता, उसका विलोम शब्द हो जाता, लेकिन जो दुर्जन है तो वो तो उसका पर्यायवाची होता है। खल का मतलब भी दुष्ट व्यक्ति, दुर्जन का मतलब भी दुष्ट व्यक्ति, तो इसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। बाकी जो और ऑप्शन आ रहे हैं ना चार, आप उनको भी अच्छे से देख लेना, क्या पता एग्जाम में वहीं से क्वेश्चन बन जाए। पर्यायवाची की दृष्टि से असंगत विकल्प चुनिए। अब देखो पर्यायवाची शब्द, पक्षी संकुत द्विज नवचर, सही है। बैल ऋषभ बोलते हैं, वृषभ बोलते हैं, अक्षधर बोलते हैं, सही है। वेद अमान्य आगम आकर, तो इसको थोड़ा सा डाउट पे रखो क्योंकि आगम और आकर किसके नहीं होते, वेद के नहीं होते। आप लोगों ने अगर याद किए होंगे तो आपको पता होगा। हरिण कुरंग प्लवंग सारंग, ये भी सही है। तो जो ऑप्शन नंबर सी है वही इसका सही आंसर है। इन जो, जो ये बाकी के जो ऑप्शन आए हैं इनके जो पर्यायवाची दिए हैं इनको भी याद कर लेना। नेक्स्ट देखिए भाववाच्य। अब देखिए भाई वाच्य कितने तरह के होते हैं, तीन तरह के, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कर्तृवाच्य जिसके अंदर कर्ता प्रधान हो, कर्मवाच्य जिसके अंदर कर्म प्रधान हो और भाववाच्य जिसके अंदर भाव प्रधान हो। नानी द्वारा कहानी सुनाई जाती है, कैसा हो गया भाई, नानी क्या है, प्रधान है, कर्तृवाच्य हो गया, कर्ता प्रधान है। गर्मियों में रोज नहाया जाता है, तो गर्मियों में रोज नहाया जाता है, यहाँ से हमें थोड़ा थोड़ा भाववाच्य की फीलिंग्स आ रही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को यहीं पर छोड़ दो। नेक्स्ट ऑप्शन देखो, भारत द्वारा नया उपग्रह छोड़ा गया, तो भाई भारत, भारत क्या हो गया, इसमें प्रधान हो गया, कर्तृवाच्य हो गया। कोहली ने शतक लगाया, इसमें भी कर्तृवाच्य हो गया। अब देखो हमारा जो आंसर है वो अपने आप निकल के आ गया, हमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ी कि गर्मियों में नहाया जाता है, जो बी ऑप्शन था वही इस आंसर, इस क्वेश्चन का सही आंसर है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में कम शब्द का विशेषणीय प्रयोग किया गया है, यानी कम शब्द को विशेषण के रूप में किस वाक्य में प्रयोग किया गया है, ये हमें बताना है। गर्मी में कम खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए भाई, कम खाना चाहिए, तो यहाँ पर सर्वनाम की तरह आया है, ठीक है। आज उसने कम खाना खाया, तो इसको डाउट पे रखो। कम ही पढ़ पाते हैं, सर्वनाम की तरह यूज हो रहा है। कम बोलना ही श्रेष्ठकर है, ठीक है, तो ये भी सर्वनाम की तरह यूज हो रहा है। इन सब में सर्वनाम की तरह यूज हुआ है, जबकि आज उसने कम खाना खाया, तो यहाँ पर खाने की क्या बताई गई है भाई, विशेषता। तो जब खाने की विशेषता यानी संज्ञा की विशेषता बताते हैं तो वो क्या होता है, विशेषण होता है। तो यहाँ पर कम क्या हो गया, विशेषण हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है। निपात, निपात भी मैंने आप लोगों को बता रखे हैं। निपात क्या होते हैं, जिसके अंदर किसी मतलब स्पेशल अक्षर पर कोई विशेष जोर दिया जाता है, कोई प्रभाव डाला जाता है, तो उसी को निपात कहते हैं। राम और श्याम दिन भर से खेल रहे हैं, कोई इसके अंदर कोई नहीं है, तो ये सही है। कविता आज दिल्ली जा रही है, भाई जाने दो, ठीक है। तुम आज दिन भर सोते ही रहोगे, यहाँ पर क्या आ गया, सोते ही, तो यहाँ पर क्या दिया गया है, विशेष जोर दिया गया है, तो इसी में क्या हो गया, जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वही क्या हो गया, करेक्ट हो गया, क्योंकि इसमें निपात का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट ऑप्शन, मेरी भारी भूल थी जो उसके बहकावे में आ गया, ये भी सिंपल है, इसमें भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन देखिए, दुर्घटना क्या और कैसे हुई, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया विशेषण। तो भाई क्रिया विशेषण भी मैंने करवा रखा है, आपके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो सारे करवा रखे हैं, आपको वीडियो जरूर देखनी है, ठीक है। तो देखिए क्रिया विशेषण, ये जो क्रिया की विशेषता बताते हैं, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। तो भाई दुर्घटना क्या और कैसे हुई, तो भाई परिणाम, परिमाण जो होता है उसके अंदर तो नहीं आ रहा है, ठीक है। कालवाचक कोई स्थान की बात नहीं हुई इसके अंदर, ये थोड़ी ना पूछा कि दुर्घटना कहाँ पे हुई, ठीक ना ये पूछा दुर्घटना कब हुई, तो कब हुई पूछता जब तो कालवाचक हो जाता, जब कहाँ हुई पूछता तो स्थानवाचक हो जाता। लेकिन ये क्या पूछ रहा है, क्या हुई, क्या और कैसे हुई, यानी तरीका पूछ रहा है। तो तरीका की जहाँ से आपको पता लगे जहाँ पे तरीका पूछा जा रहा है तो वहाँ पे कौन सा हो जाएगा, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो ये थे कुछ पंद्रह क्वेश्चन जो कि HTET के प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए थे, मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए। आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो को कंप्लीट देखना है, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, ठीक है। और आगे आप लोगों के लिए कौन सी वीडियो बनानी है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching. और हाँ फ्रेंड्स, चलते चलते एक बात और, अगर आप लोग मेरे डेली व्लॉग से जुड़ना चाहते हैं तो मेरा दूसरा चैनल है स्टडी जर्नी व्लॉग्स, उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग मेरी डेली लाइफ से जुड़ चुके हैं। उसका जो लिंक है मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।